कि लेट स्कार्ट मार्च 2023 वाला सम एक इंपॉर्टन्ट लैंडमार्क सम है ट्रिदिंग अपाउंट ड्रॉप करिए 12-14 लाइंस बाकी का पेज छोड़ दीजिए नेक्स्ट पेज पेज प्रॉप यह थमरूल कहता है यहां पे six lines यहां पे five lines three lines एंड रस्ट ऑफ पेज क्रेक्ट इदर एक लाइन फोड़ देने की इदर भी आप एक लाइन छोड़ोगे तो होना चाहिए उसी पेज़ पे एट लाइन्स का पाटनर्स कापिटल अकाउंट नेक्स्ट पेट पे बैलेंशीट हम रूल कहता है इधर टैन लाइन्स यह रेस्ट इधर शिक्स लाइन्स इधर शिक्स लाइन्स यह रेस्ट और पेज तो यह सब ड्रॉ करने में आपको फॉर 5 इनिट्स लगने काउजिए नाव इंट स्टाट अग्ये एजस्टमैंंट किन-किन पर है इंटस्वन कापिटल पर है इंटस्वन पर है कमिशन देनी है रिटा को भागिंग इक्सेस्लेट के निया है ते पेर लों जो फ्रेंड्स से लिए उस पर इंट्रस्ट आउट्स पर है और बीडियार डेटर्स पर डेटर्स पर रखने हैं और क्लोजिंग स्टॉक अब क्यूंकि यह टी शेप ट्राइब से तो मैं पहले क्रेड़ेट करूंगा फिर डेबिट से पर जाँगा इस ऑल्वेज एडवाइसेबिल की ट्राइब से सम्शुरू करें से सम्शुरू गया तो करेक्ट सबसे पहले कापिटल बालेंस दे रखा है तो आप लिखोगे बालेंस वीडी वन लाक और सिस्टी टू थाजन फाइंट है अब ट्रेडिंग अकॉंट में आता है डेबिट साइट में चेक करिए कहीं आपको से रिटर्न नहीं नजर आ रहा है तो डिरेक् अब पर्चेस रिटर्न क्या करते हैं पर्चेस में से माइनस सामने आप पर्चेस चेक करिए आपके पास हैं यह सिक्स लाक नैटी थी ताउजन सेवन हंद फिटी तो पर्चेस आप ट्रेडिंग अकॉंट पहली लाइन चोड़ देना ओपनिंग स्टॉक के लिए तू पर् पर्चेस रिटर्न और डिफरेंस 6,007,500 बाहर लिख नो कुंग है अगर्याद कि कॉये इस्पंट नहीं है तो आप नेट आप कर सकते हैं दिसकाउंट और लिए इंकम है इंकम है अधर इंकम से तो बाइडिसकाउंट अन विए कट अभावांस इस सिछ थाउजन तो एप् फिर bank account अब ये bank overdraft है अब बैंक वर्डराफ्ट अमरे ली होती है liability, current liability तो current liability में लिखिये bank overdraft 10,000 12,67 same side creditors 6,250 is also a current liability creditors 6,250 in the outer column borrowed loan 12,500 is a non-current liability loan हम लोग assume करता है कि longer duration के लिए बौरो किया है अब हमने trial balance का credit effect दे दिया अब debit effect पजाते है drawings दे रखी है partners capital account में debit side 2 drawings RITA की RITA में Rina की RITA में opening stock is next item 8750 trading account में 2 opening stock 8750 next purchase हम लिख चुके हैं traveling expenses Rina के हैं अब Rina एक partner है तो partner से rated सारी बाते कहां आती है profit and loss appropriation में तो महर्मानी करके इसको traveling expense को P&L में मत लिख देना selling expenses मत लिख देना Rina के हैं traveling expenses Rina के हैं और इस पर adjustment है इसलिए हम लोग अंदर लिख रहे हैं तो यह one of the important point है इस समकी traveling expenses Rina फिर traveling expenses salesman को भी दे रहे हैं तो यह वाले जो salesman वाले हैं वो selling expenses हैं तो वो अपने selling expenses में लिखे इसके heading के नीचे पर जो Rina को दे रहे थे वो अपने profit and loss appropriation में लिखे तो यह एक अच्छी point है इस समकी salary accountant को दे रहे हैं और collection clerk को दे रहे हैं तो accountant को जो salary दे रहे हैं वो हमारा administration expense है पर collection clerk याने debtor से जो पैसा कले करता है debtor याने sales से related है तो collection clerk की जो salary है वो selling and distribution में जाएगी बहुत ही जोड़दार सम्मेली है collection clerk की salary selling and distribution में जाएगी accountant की salary administration में जाएगी दो salary है salary की बाद column दे रखा है फिर है शॉप रेंट जिस पर adjustment है शॉप रेंट आप administration कर सकते हैं 4500 इनर कॉलम में लिखा क्योंट भी adjustment है डेटर्स पर adjustment है डेटर्स हमारी current assets है current assets में लिखेंगे डेटर्स इनर कॉलम में लिखेंगे की adjustment है बीडियार बेटेट्स रिकावरी बेटेट्स रिजर्व की नेक्स्ट है carriage goods अभी carriage sales नहीं है carriage goods है मतलब intention यह किया रही carriage अब यह मोस्ट इंपर्टन पॉइंट प्रीपेड रेंट ऑफ शॉप ओपनिंग प्रीपेड दे रखा है आज तक कभी भी हमें नजर भी है हमेशा हमारे को क्लोजिंग प्रीपेड आता है जो इस समय है इस बार पहली बार ओपनिंग प्रीपेड रेंट है जो अब अब अच्छी पॉइंट है जो शॉपरेंट में अपने आड करती है तो बंसे सेंट के साफ से पिर दिसकांट अनलांस हैं इसकांट अनलांस हम लोग लोग सेलिंग डालेंगी डिसकांट अनलांस इस नेक्स हैं मेल डिसकांट इस गारें मेल और अच्छी ताऊसें प्रीपरालियां र्नास नेक्स दो इनकम थाइस is other expenses तो डोनेशन की नीचे आप लिखें तो इंकम टाक्स 62,500 professional tax is an administration expense तो professional tax administration expenses है एदर एक लाइन चोड़ देना क्योंकि एजस्मेंट है तो तो professional tax 625 next bank over trust interest on bank over trust is a financial expense financial expense interest on bank over trust तो वहां लिखें 30,000 के बैंक कमिशन एक अधर expenses है तो वाफ अधर expenses में लिखें income tax के नीचे bank commission फिर यह है shares of SBI shares of SBI अब shares of SBI हमारे लिए investment है अब investment है तो वो आ जाएगा non-current assets में shares of SBI next यह fixed assets है fixed assets तो fixed assets पर adjustment भी है 20% depreciation है ना तो इसको अंदर लिखने fixed assets 6250 अंदर लिखने fixed assets 6250 अंदर लिखा युश पर adjustment है next step fixed asset maintenance fixed asset maintenance एक है fixed assets और एक है fixed assets maintenance तो fixed assets maintenance is other expense तो other expense is bank commission के नीचे fixed assets maintenance maintain करने का कर्चा गरेक्ट बहुत ही अच्छा समयेगी cash balance is a current asset debtors में एक दो लाइन छोड़ देने की cash balance current assets next goodwill goodwill is non current assets intangible अच्छा fixed assets में adjustment है एक लाइन चोड़ देनों आपके बास तो दर दस लाइन है आप अराम से लिख सकते हैं अब हमने tri balance complete कर लिया अब हम adjustments all करेंगे हर adjustment के दो effects एक debit एक credit 12% interest on capital और 5% interest on drawing सबसे पहला है यह मैंने repeat कर रहा हूं interest on capital business का expense है partner का income बिजनेस का expense है इसलिए वो profit loss appropriation में आएगा अच्छा यहां पर रीना की adjustment है तो एक लाइन छोड़ देना पहला है तो interest on capital रीटा एंड रीना अब जितना capital उसके interest मिलेगा तो 12 percentage वन लैक का 12,000 होता है तो लिखें 12,000 रीना में आप लिखेंगे 7,500 62,500 का 12% is 7,500 टोटल 19,500 अब हर वो adjustment जो P&L appropriation के debit side आती है वो पार्टनर्स कापिटल के credit side यह हमने debit effect दिया अब आना चाहिए हमें credit effect तो credit effect आएगा हमारा पार्टनर्स कापिटल में by interest on capital हर वो adjustment जो P&L appropriation में debit side partners capital में credit side next adjustment है 5% interest on drawings तो यह हमारी drawings है अब यह business के लिए income है partner के लिए expense है क्योंकि business के लिए income है इसलिए प्रोक्रनर्स appropriation के credit side आएगे राइट तो यह हमने देदिया credit effect by interest on drawings RITA 750 RINA 500 यह से कलकुरेट किया 15,000 का 5% 750 आएगे 10,000 का 5% 500 हर वो adjustment जो P&L appropriation में credit partners capital में debit to interest on drawings 750 and 500 next 3% commission देना है sales पर RITA को तो sales थी 10,000,000 अब commission business का expense है पर क्योंकि यह partner से लिटेट है तो P&L appropriation में आएगा to commission 30,000 हर वो adjustment जो P&L appropriation के debit side वो partners capital के credit side रीटा को दे रहा है इसले रीटा के column में लिखाओ next every month 1500 is payable to RINA for traveling expenses done for the business पंद्रा सौर पे हर मेने साल के बारा मेने हूं पंद्रा सो इंटू बारा करो कितना होता है 18,000 अब हमें traveling expenses RINA को दिने 18,000 आप चेक करो रीणा को traveling expenses अपने actually कितना debit किया है 15,000 इसका मतलब 3,000 is outstanding plus अब हर वो adjustment जो पी अल अप्रोक्रियेशन के debit side वो partners capital के credit side by traveling expense RINA को महरवानी करके outstanding समझके इसको balance sheet में liability side मतलिक देना partner से रिटेड है partner से रिटेड है तो पील अप्रोक्रियेशन में debit credit partners capital में credit तो यह भी अच्छी point है एक right next पर जाते हैं 250 is outstanding for interest on borrowed loan जो friend से loan लिया था ना उसका dice over pay interest बागी है तो वो मारा financial expense है तो interest on loan 250 यह दिया debit effect दूसरा आना चाहिए credit effect अब यह हमारी current liability है outstanding interest on loan current liability next पर आते हैं अब यह important adjustment है shop rent आपने 12 months का pay किया है और 30 April 19 और यह है 31st March यह एक महीने का prepaid pay कर दिया है अब अभी shop rent कितना pay किया है 4500 यह 12 महीने का है तो एक महीने का अपने prepaid इस साल भी pay कर दिया है तो 4800 into 1 divided by 12 करिए 4500 into 1 divided by 12 तो we'll give you 375 तो इस साल भी 375 पीस का prepaid shop rent है ओके अब prepaid क्या करते है माइनस बिलकुल सही prepaid अब यह आया credit effect दूसरा आना चाहिए debit effect प्री पेड शॉप रेंट हमारा करंट आसेट है तो वहां आगे ओके नेक्स्ट है प्रोवाइड 20 परसंट depreciation on fixed assets अब fixed assets हमा रहे थे 6250 के यह हमारे fixed assets है इस फिर 20 परसंट depreciation क्या करना चाहिए माइनस बिलकुल सही 20 परसंट करेंगे तो 1250 आएगा 5000 in the outer column माइनस किया credit effect दूसरा आना चाहिए debit effect अगर expenses and losses में depreciation on fixed assets 1250 next doubtful recovery अब जो भी doubtful recovery होती है उसके लिए हम लोग क्या करते हैं रिजर्व क्रेट करते हैं BDR bet debts reserve तो debtor में से माइनस माइनस bet debts reserve 1250 अब यह reserve future loss है अधर expenses and losses में आप लिख सकते हो तो bet debts reserve 1250 next last adjustment closing stock 95,125 closing stock अता है trading account में credit side by closing stock 95,125 this is credit effect हर adjustment के दो effect एक credit दूसरा debit closing stock 95,125 अब सम केट्स ओवर नाव स्टार्ट क्लोजिंग सबसे पहले trading account बन करेंगे टोटल करेंगे 10,95,125 goes this side 10,95,125 यह माइनस करिए आपको आजाएगा gross profit 3,61,375 जो profitable loss में transfer होगा profitable loss में आप credit side लिखोगे by cross profit भाही amount अब यह टोटल करोगे it's going to the next slide also so if we total it आपको आजाएगा 3,67,875 goes this side right उसमें से यह सारी चीजह माइनस करोगे definitely this also will subtract all these values you will get a net profit correct the net profit will be to net profit 97,500 जो profit में जाएगा by net profit right अब अब यह टोटल करोगे 98,750 goes this side उसमें से यह माइनस करोगे correct divisible profit आजाएगा अब इनका जो profit and loss ratio है वो है 6 is to 4 which is 3 is to 2 so 3 is to 2 में divide कर रहा है correct so if we distribute it into 3 is to 2 you will get 18,750 and 12,500 debit effect दूसरा ना चाहिए credit effect partner's capital में by divisible profit and you will write this now you will total this Rita for total करेंगे you will get this value goes this side minus करेंगे you will get to balance ED 1,45,000 the same thing you will do it over here 85,500 shifts over here if we subtract these values you will get balance 75,000 this you will write it in balance sheet Rita and Rina and total अब balance sheet का total करेंगे तो तालीम लेगा 2,54,000 on both the sides so please do this sum it may come in your internal exams good luck